ओम नमः शिवाय। भगवान पशुपतिनाथ आप सभी की मनोकामनाओं को पूर्ण करे। राधे राधे एवरीवन। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि पशुपतिनाथ व्रत में हमें सुबह और शाम कौन सी सामग्री लेके जानी होती है। संपूर्ण सामग्री आज की वीडियो में मैंने आपको दिखाई है, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें ताकि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो देखिए, सावन के महीने से पशुपतिनाथ व्रत करना सबसे ज्यादा शुभ माना जाता है। वैसे तो आप कभी भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन सावन के महीने में बहुत अधिक महत्व है। तो अगर आप भी सावन के महीने से पशुपतिनाथ व्रत शुरू करना चाहते हैं तो सामग्री क्या क्या चाहिए होगी वो मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। सबसे पहले तो पशुपतिनाथ व्रत सोमवार के दिन किए जाते हैं, पांच व्रत किए जाते हैं और ऐसी कोई मनोकामना नहीं है जो पशुपतिनाथ व्रत करने से पूर्ण नहीं होती है। तो जब आप व्रत करेंगे, सुबह सुबह स्नान आदि करने के बाद हमें एक थाली लेनी है। थाली थोड़ी बड़ी ले लें क्योंकि सामग्री सारी उसमें आ जानी चाहिए। उसके बाद हमने एक लोटा जल ले लिया है, साथ में हम पंचामृत ले लेंगे। तो दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, पांचों चीजों से मिलकर पंचामृत मैंने बना लिया है। अगर आप पंचामृत ना बना सकें तो आप कच्चा दूध ले लीजिए। इसके बाद हमें वस्त्र स्वरूप समर्पित करने के लिए कलावा लेना है। और देखिए, सामग्री हमें बस इतनी ही लेनी है कि दोनों टाइम की पूजा में सामग्री लग जाए, ज्यादा सामग्री हमें नहीं लेनी है। तो कलावा मैंने दोनों टाइम की पूजा के लिए ले लिया है। साथ में हमें जनेऊ लेना है। अगर जनेऊ नहीं है तो कोई बात नहीं, आप सिर्फ कलावा भी चढ़ा सकते हैं। तो जानते ही हैं कि भगवान शिव शंकर को चंदन से तिलक किया जाता है, तो आप चंदन ले लीजिए। अगर आपके पास भस्म है तो भस्म भी ले लीजिए। एक चीज इनमें से लेनी जरूरी है तिलक करने के लिए। इसके साथ ही हम चावल ले लेंगे। चावल टूटे हुए नहीं होने चाहिए, बिल्कुल साबुत चावल होने चाहिए। और गोरा माता को यानी पार्वती माता को और गणेश जी को तिलक करने के लिए हम यहाँ पर रोली ले लेंगे। सुबह पूजा की थाली जब हम तैयार करेंगे तो हमें एक देसी घी का दिया लेना है। एक दिया जलाएंगे सुबह के समय पर हम। और उसके साथ ही हमें यहाँ पर धूप ले लेनी है, तो दोनों टाइम के लिए मैंने धूप ले ली है। दक्षिणा मैंने यहाँ पर ली है और हमें फूल लेने हैं। सफेद फूल मिल जाए बहुत अच्छी बात है, नहीं तो जो फूल मिले वो आप ले सकते हैं। और सबसे जरूरी है बेलपत्र। बेलपत्र की व्यवस्था आप जरूर कर लें। भगवान शिव शंकर की, भगवान पशुपतिनाथ की पूजा में बेलपत्र जरूर चढ़ाए जाते हैं। पशुपतिनाथ भगवान शिव शंकर का ही स्वरूप है, तो बेलपत्र आप जरूर ले लें। और सोमवार के दिन तो आपको मंदिर के सामने जो फूल की दुकान होती है ना, उस पर भी बेलपत्र मिल जाएंगे। सुबह भोग के लिए आप कोई भी ऋतु फल ले सकते हैं, मिश्री ले सकते हैं, चीनी ले सकते हैं, कोई दूध से बनी मिठाई ले सकते हैं। तो सुबह के भोग के लिए आप कोई भी चीज ले सकते हैं। इसके साथ ही हमने माचिस ली है, तो माचिस अपने घर से ही लेके जानी है। सामग्री सारी अपनी होनी चाहिए, सामग्री बहुत ज्यादा नहीं रखनी है, जितनी हमें दोनों टाइम की पूजा के लिए चाहिए ना, बस उतनी सामग्री रखनी है। अब पूजा की थाली को कपड़े से ढककर हमें मंदिर लेके जाना है। पशुपतिनाथ व्रत का पूजन मंदिर में ही किया जाता है और जिस मंदिर में आप पहले व्रत का पूजन करेंगे ना, सभी व्रत का पूजन आपको वहीं पे करना है। अब पूजन करने के बाद घर आ जाएंगे। घर आके इस थाली को हम वापस से ढक के रख देंगे। अब शाम के टाइम दोबारा पूजा के लिए जाना है तो उसके लिए प्रसाद बना लेंगे। यहाँ पर मैंने हलवा बना लिया है, कोई भी मीठा आप बना सकते हैं। इसके बाद देखिए इस थाली में हम अब क्या क्या रखना है हमें वो देख लीजिए। तो यहाँ पर देखिए जल जो है वो हम दोबारा रखेंगे। इसके साथ ही जो हमने भोग प्रसाद बनाया है वो रख लेंगे। हलवा मैंने रख लिया है, तीन डोने मैंने रखे हैं क्योंकि हलवे के वहां जाकर तीन भाग करने हैं, मंदिर में ही तीन भाग करेंगे, यहाँ से सिर्फ डोने रख लेंगे। देखिए शाम की पूजा में हमें छह दीपक लेके जाने हैं। आप मिट्टी के बने हुए दीपक ले जा सकते हैं या आप आटे से दीपक बनाकर भी लेके जा सकते हैं। मैंने यहाँ पर आटे से दीपक बनाए हैं। पांच दिए हमें मंदिर में जला के आने हैं, छठा दिया हमें वापस घर पे लाना है। और घर पे जब हम लाएंगे ना तो मेन गेट पर अपने सीधे हाथ की तरफ, घर में जब हम अंदर आते हैं तब अपने सीधे हाथ की तरफ जो दिशा पड़ती है सीधे हाथ की तरफ हम ये दिया जला देंगे। तो ये छह दिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं। तो सुबह एक दिया लेके जाना, शाम को छह दिए लेके जाना, ये बात क्लियर हो जानी चाहिए। इसके साथ ही हम जो जल का लोटा है वो वापस से भर लेंगे। और अभी अगर कोई सामग्री खत्म हो गई है ना तो वो आप रख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं रख सकते हैं, रख लीजिए। उसके बाद ढक कर फिर से हम मंदिर लेके जाएंगे। तो ये हमारी संपूर्ण सामग्री है पशुपतिनाथ व्रत की। मंदिर में जाके फिर हमें पूजा करनी है। पशुपतिनाथ व्रत में सुबह पूजा कैसे करनी है, शाम को पूजा कैसे करनी है, ये सभी वीडियोज मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे। उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख लेना। और पशुपतिनाथ व्रत जरूर करना, क्योंकि ऐसी कोई मनोकामना नहीं जो पशुपतिनाथ व्रत करने से पूर्ण नहीं होती हो। तो आप भी अपनी मनोकामना पूर्ण के लिए भगवान पशुपतिनाथ का व्रत करें, पूरी विधि से और पूरे मन से ये व्रत करें। और हाँ, जो सामग्री आप सुबह नहीं चढ़ा पाए हैं वो आप शाम को चढ़ा सकते हैं, क्योंकि गृहस्थ जीवन है, चीजें कई बार नहीं मिलती हैं, तो ऐसी कोई चिंता वाली बात नहीं है। अगर कोई चीज सुबह नहीं मिल पा रही है तो आप शाम के टाइम जब पूजा करने जाएंगे तब वो चीज चढ़ा सकते हैं। फ्रेंड्स, पशुपतिनाथ व्रत की ये संपूर्ण सामग्री की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। और हम महिलाएं घर में तीज त्योहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, अभी सावन का महीना शुरू होने वाला है, तो अगर आप पशुपतिनाथ व्रत करना चाहते हैं तो इस सबसे ज्यादा शुभ अवसर है सावन के महीने से पशुपतिनाथ व्रत शुरू करना। तो अगर करना चाहते हैं तो आप जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, राधे राधे।